हाय एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप सभी का Taramadhu ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइज, आज मैं कोई केक की रेसिपी नहीं, कोई केक की डेकोरेशन भी नहीं लाई हूँ, बल्कि केक के टेस्ट को आप कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, कैसे उसका टेस्ट और अच्छा कर सकते हैं, अपने केक की जो क्वालिटी है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं, उससे रिलेटेड एक वीडियो लेकर के आई हूँ। और काफी दिनों से मेरे व्यूअर्स कुछ रिक्वेस्ट भी कर रहे थे कि मैम ये जो क्रशेज है ये क्या होते हैं, कहाँ मिलते हैं, किस रेंज में मिलते हैं, कौन सी कंपनी के अच्छे हैं, कहाँ हम इन्हें स्टोर करें, और इनसे रिलेटेड काफी कुछ जानकारी वो मांग रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना आज इसी पर एक वीडियो बना करके आप होम बेकर्स के साथ शेयर करूं, सो that आप भी इन्हें यूज करके अपने केक के टेस्ट को इम्प्रूव कर सके, अपनी चीजों को अपग्रेड कर सके। और इससे फ्रेंड्स यकीन मानिए केक के ऑर्डर्स में भी आपको, अ, फायदा होगा, क्योंकि जब आपका cake decoration तो आप मेहनत करके कर ही रहे हैं और उसका टेस्ट भी आप अपग्रेड कर देंगे तो उससे जो लेने वाला है उसको भी अच्छा लगता है, क्योंकि हर आदमी केक के टेस्ट को मांगता है, अच्छा फ्रेशनेस मांगता है और उसकी लुक अच्छी होनी चाहिए। तो आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा यूजफुल है, स्पेशली हमारे होम बेकर्स के लिए। तो बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रही थी, अ, मेरे व्यूअर्स की कि मैम अपने केक में टेस्ट अच्छा कैसे लाएं और मार्केट वाले, बेकरी वाले क्या ऐसी चीजें यूज करते हैं जिनकी से उनका टेस्ट जो है पूरा flavour वाला केक का लगता है। जैसे पाइनएप्पल flavour का केक बोले तो पाइनएप्पल का ही लगता है और मैंगो का बोले तो मैंगो का ही लगता है। तो देखिए पहले क्या होता था, हम लोग बैटर में flavour डाल देते थे और केक स्पॉन्ज बना के चीनी पानी के मिक्सचर से उसको मॉइस्ट करके क्रीम लगा करके पूरा एक केक बना देते थे, ये सोच के कि भाई केक के अंदर बैटर में हमने flavour डाला है तो उससे हमारे केक में टेस्ट अच्छा आएगा। और अभी भी कुछ बेकरीज में जो सस्ते केक्स हैं वो ऐसे ही बिकते हैं और कुछ होम बेकर्स भी ऐसे केक बना करके सेल कर रहे हैं, बट उन केक्स की जो कॉस्ट है वो 200, 250 या 150 रुपए तक होती है, क्योंकि उसमें कोई एक्स्ट्रा flavour तो हमने डाला नहीं है। तो उसमें एक्स्ट्रा flavour डाल करके हम अपने केक को थोड़ा सा रेंज में, थोड़ा सा बेकरी स्टाइल और थोड़ा सा अपग्रेड कर सकते हैं। तो उनके लिए हमें ये क्रशेस की जरूरत पड़ती है। और इसमें जो सबसे फेमस ब्रांड है वो है मालाज। मालाज के बहुत सारे फ्लेवर्स आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स के, मिक्स्ड के, तो आप इन्हें जरूर लाके परचेज कीजिए। नहीं मिलते हैं तो ये ऑनलाइन में मिलते हैं, मैं आपको ऑनलाइन का लिंक दे दूंगी अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप आराम से इन्हें ले सकते हैं। और कुछ लोग इनसे रिलेटेड ये भी पूछते हैं कि मैम इन्हें ला करके स्टोर कहाँ करें। तो देखिए मैं तो अपने रूम टेम्परेचर पर अपने रूम में रख देती हूँ, क्योंकि मेरे तो जनरली एक दो महीने में एक बॉटल खत्म हो जाती है और पाइनएप्पल की तो सबसे ज्यादा होती है। तो कई लोगों का क्या है, जो घर के लिए केक बना रहे हैं उनका काफी लंबा चलता है, तो वो लोग, उन्हें लग रहा है कि काफी दिन पुराना हो गया तो फ्रिज में रख सकते हैं, बट ये रूम टेम्परेचर पे भी खराब नहीं होते, क्योंकि इतनी सारी बॉटल्स अगर मैं अपने फ्रिज में रखूंगी तो मैं अपने घर का सामान कहाँ रखूंगी। और आप सभी जानते हैं मेरे पास कोई अलग से फ्रिज भी नहीं है, तो मैं इन्हें रूम टेम्परेचर पर ही रखती हूँ अच्छे से क्लोज करके।
और दो तीन दिन में, दो तीन महीने में खत्म हो ही जाता है। और जो मुझे लगता है कि काफी जैसे पिस्ता का क्रश है, ये काफी रेयर ऑर्डर आते हैं तो ये काफी लंबा चलता है। तो इस बॉटल को मैं फ्रिज में रख देती हूँ क्योंकि इसमें पिस्ता ड्राई फ्रूट है, तो मुझे ऐसा लगता है जैसे ये खराब ना हो जाए, तो इस बॉटल को तो मैं फ्रिज में रखती हूँ। बाकी ये सारी चीजें मेरी रूम टेम्परेचर पर ही रहती हैं। अब गर्मी है तो भी बाहर और सर्दी है तो भी बाहर। तो आज इन सारी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे जो फेमस केक है वो है पाइनएप्पल flavour. तो पाइनएप्पल का flavour आप डालिए केक के बैटर में, क्रीम के अंदर डालना है तो एमल्शन या flavour डाल करके आप बना लीजिए, बट उसमें एक्स्ट्रा टेस्ट देने के लिए आपको ये क्रश यूज करना पड़ेगा पाइनएप्पल। और आप देख सकते हैं मेरा ये ना खत्म होने वाला है, मैंने वैसे एक नया बॉटल लाके रखा हुआ है पहले से ही। तो ये है पाइनएप्पल का क्रश और इसकी कॉस्ट इस पर लिखी हुई है 160, 150 का ये आपको आराम से मिल जाएगा। और ये सबसे ज्यादा जरूरत होती है फ्रेंड्स, मुझे तो ये पांच लीटर या दो लीटर में मिल जाए तो मैं ले आऊं, बट मुझे ये 750 ml की बॉटल होती है, ये वन लीटर की नहीं होती, तो आराम से आप इससे बना सकते हैं। इसको क्या करना है आपको, केक जब आप आइसिंग करते हैं तो एक लेयर रखी, उसको चीनी पानी के मिक्सचर से मॉइस्ट किया, फिर उसके ऊपर क्रीम की लेयर लगाई और उसके ऊपर आपको ये लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून तक क्रश डालना होता है। अच्छे से उसे स्प्रेड कीजिए, फिर दूसरी लेयर रखिए, फिर वही प्रोसेस, और ऐसे करते करते तीन लेयर होती है नॉर्मली केक की, तो आप ये तीनों में लगाइए। दो लेयर कट कर रहे हैं तो दूसरी लेयर के अंदर अंदर जो एक फिलिंग है उसमें अच्छे से इसे लगाइए और फिर केक की आइसिंग करके आप अपनी डेकोरेशन कीजिए। तो जब एक केक खाएगा कोई इंसान तो उसको बहुत ही ज्यादा पाइनएप्पल के क्रश की वजह से टेस्ट अच्छा आएगा। अब इसी को अपग्रेड और कैसे कर सकते हैं वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगी, पहले इन क्रशेस के बारे में देख लेते हैं। तो ये हो गया पाइनएप्पल का क्रश। इसी तरीके से आता है स्ट्रॉबेरी का क्रश, ये भी बिल्कुल वैसे ही 750 ml की बॉटल है और इस पे 145 लिखा हुआ है, तो ये 140 रुपीज में मिल जाएगा। तो बहुत महंगे नहीं होते और ये एक बॉटल तो इतने केक बना देगी, मतलब 25-30 तो केक बना ही देगी आराम से, क्योंकि डेढ़ टेबल स्पून से दो टेबल स्पून ये लगता है, ठीक है। एक है मेरे पास ब्लूबेरी का क्रश, ये भी फ्लेवर के लोग केक्स कभी-कभी अच्छा लगता है उनमें, और इसमें ये पल्पी है, इस पे लिखा हुआ है पल्पी, मतलब ब्लूबेरी का जो फ्रूट होता है उसका पल्प भी इसमें है, ठीक है। ये भी 750 ml की बॉटल है और ये मिली है मुझे, इस पे लिखा है 320, बट ये 320 की नहीं थी, ये शायद 300 में मुझे मिल गई थी, ठीक है। उसके बाद आता है फ्रेंड्स रसमलाई का क्रश, ये भी रेयर यूज होता है क्योंकि एक्चुअली क्या होता है रसमलाई के केक के अंदर हम रसमलाई का जो मिक्सचर होता है वो यूज कर लेते हैं, बट कभी-कभी फिलिंग में ये डालें तो अच्छा लगता है। इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह हैं और ये 300 इस पर लिखा है, 300 का ही भैया ने मुझे दिया और वही 750 ml कंटेंट है इसका। एक मैं फ्रेंड्स अभी हाल ही में लेकर के आई थी मिक्स्ड फ्रूट, तो इसको मैं वनीला flavour में यूज कर लेती हूँ और कोई ऐसा flavour जैसे किसी ने बोला है कि सिंपल केक बना दीजिए तो उसमें यूज कर लेती हूँ, या मिक्स फ्रूट का बोलता है तो उसमें यूज कर लेती हूँ। और एक है मेरे पास ये छोटू सी बॉटल वाला मैंगो क्रश, तो मैंगो flavour अगर कभी बनाना हो तो ये यूज कर लेते हैं। वैसे सीजन में तो फ्रेश मैंगो का पल्प आप डालें तो वो भी अच्छा होता है। और ये है फाइनली मेरा पिस्ता क्रश।
और ये थोड़ा कॉस्टली है, 400 लिखा है, बट इसका केक का फिर कॉस्ट भी महंगा होता है, तो ये मैं फ्रिज में रखती हूँ, कम ऑर्डर आते हैं। तो यही मेरे पास कुछ फ्लेवर्स हैं फ्रेंड्स, और जो भी आते हैं वो मिक्स एंड मैच करती रहती हूँ। और इसके अलावा आता है Chocolate Cake, तो उसमें हम चॉकलेट का गनाश बना करके यूज करते हैं या फिर चोको चिप्स वगैरह डाल देते हैं, और मार्बल क्ले केक और जितने भी gel cakes हैं उनमें सभी में मिक्स एंड मैच करके मैं क्रश यूज करती हूँ। अब बारी आती है फ्रेंड्स अपने केक्स को थोड़ा सा हमें अपग्रेड करना है, तो ये जो क्रशेस डाल करके हम अपने केक बनाते हैं ना, मान लीजिए फॉर एग्जांपल पाइनएप्पल का हमने केक बनाया, अगर आप ये क्रश यूज नहीं करते तो आप डेढ़ सौ से दो सौ रुपए में उसे बेच सकते हैं, बट अगर आपने क्रश यूज कर लिया ना, वही इसकी कॉस्ट तीन सौ से साढ़े तीन सौ हो जाती है। बट आपने देखा होगा बेकरी में पाइनएप्पल flavour का केक भी साढ़े चार सौ पांच सौ में भी मिल रहा होता है। डेकोरेशन तो नॉर्मल होती है, बट बोलते हैं हमारा भाई स्पेशल केक है, तो वो स्पेशल क्या होता है उसके अंदर? उसके अंदर होती है फ्रेंड्स पाइनएप्पल की फिलिंग। ये एक वन केजी का बॉक्स है और ये फोर फिफ्टी रुपीज में मुझे मिला था। और इसके अंदर जो है क्रश तो है ही, जैसे ये क्रश है, लेकिन इसके अंदर पाइनएप्पल के ना कुछ चंक्स पीसेस होते हैं, जिससे कि आपने देखा होगा बेकरी के केक जब खाते हैं तो पाइनएप्पल के चंक पीसेस आते हैं। क्रश में बिल्कुल उसका क्रश है, मतलब उसके फाइबर जैसा लगेगा, थोड़ा गाढ़ा, लेकिन फिलिंग में उसके पीसेस चंक्स भी आते हैं। तो मैंने तो पाइनएप्पल का इसलिए लाके रख रखा है फ्रेंड्स क्योंकि मेरे सबसे ज्यादा ऑर्डर इसी के आते हैं। इसी के साथ मैंने एक ये चेरी का क्रश भी रखा हुआ है और ये 450 का मिला है, और ये ब्लैक फॉरेस्ट केक में, Chocolate Cake में बहुत टेस्टी लगता है। और कप केक्स बना रहे हैं तो उसकी फीलिंग्स में आप डाल सकते हैं, चॉकलेट के, वनीला के, किसी की में भी फीलिंग में ये चेरी की फीलिंग मतलब बहुत ही टेस्टी लगती है। और बिल्कुल वैसे ही पैकिंग में ये है, ये देखिए, और मैंने कई वीडियोस में अपने यूज किया है, Taramadhu ki Rasoi पे आप देख सकते हैं। प्रॉपर चेरी के पीसेस होते हैं, क्रश में तो जैसे नॉर्मल मिक्सचर होता है वो नहीं, इसमें पीसेस होते हैं, तो जो मुंह में आते हैं क्रश के पीसेस के साथ तो थोड़ा अच्छा लगता है, तो इसलिए थोड़ी सी इनकी रेंज ज्यादा है। और ये भी मैं अपने रूम टेम्परेचर पे ही स्टोर करती हूँ, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स मेरे पास ये एक न्यूटेला की फिलिंग भी है, आ, इस पे लिखा है चोको हेजलनट फिलिंग, और ये मुझे उन भैया ने दिया था जो मेरे पास में शॉप है, मैं वहीं से लाती हूँ, 300 का, लेकिन ये जो है केवल सिक्स हंड्रेड ग्राम का है और इस पर 300 लिखा हुआ है, तो बहुत महंगा भी नहीं है, बट बहुत टेस्टी केक लगता है। आपने फरेरो रोशर केक खाए होंगे, बटर स्कॉच केक खाए होंगे, तो आप वो ले सकते हैं। आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स मेरे पास बटर स्कॉच का क्रश नहीं है, वो इसलिए क्योंकि मैं एक बार लाई थी और मैंने अपने घर का ही केक बनाया, बट मुझे वो टेस्टी नहीं लगा, और मालास का ही लाई थी, डेट भी एक्सपायरी नहीं थी, बट वो मुझे अच्छा नहीं लगा। और फिर मैंने सोचा कैरमल जो होता है ना बटर स्कॉच का, वो अगर हम चीनी से बनाएं क्रीम और बटर डाल करके, उसका टेस्ट जो होता है वो क्रश का नहीं होता। तो इसीलिए जब भी कभी बटर स्कॉच का केक आता है, मैं चीनी को कैरमलाइज करके क्रीम और बटर डाल करके उसका जो क्रश मिल बनता है, कैरमल बनता है, उसी से केक बनाती हूँ, तो वो फ्रेश भी होता है और मतलब एल्पेनलिबे जैसा स्वाद जो आता है ना, बिल्कुल वैसा लगता है, और वो flavour अच्छा भी लगता है, तो मैं इसीलिए उसका क्रश रखती ही नहीं हूँ। और बस यही मेरे पास फ्रेंड्स तीन छह सात सात बड़ी बॉटल मालास के क्रश की हैं। ये मेरा है फ्रूजॉय का मैंगो क्रश, और ये मैंने खरीदा नहीं था फ्रेंड्स, जिस बेकरी से मैं सामान लाती हूँ ना, जिन भैया से, उन्होंने मुझे ऐसे सैंपल दिया था कि मैम टेस्ट करके देखिएगा, अच्छा लगे तो बताइएगा। तो ये सैंपल ही चल रहा है क्योंकि मैंगो के केक रेयरली आते हैं, गर्मियों में आते हैं ज्यादातर। तो ये कुछ चीजें फ्रेंड्स, आप इन्हें जरूर ला सकते हैं। जिनके आसपास में चीजें मिल रही हैं वो लोग तो जरूर इन्हें परचेज करें, जिन्हें नहीं मिल रही है वो आस पड़ोस में देखें, ऑनलाइन देखें और आराम से ये ऑनलाइन भी जो है ट्रांसपोर्ट हो जाती हैं, तो आप इन्हें ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये क्रशेज नहीं है, ये मेरी जान है और इन्हीं से मेरा केक जो है वो अपग्रेड होकर के मतलब उसका टेस्ट का लेवल जो है वो बढ़ जाता है। लेकिन ये हो सकता है फ्रेंड्स कि इनमें से कोई चीज आपके घर के आसपास ना मिले, क्योंकि मेरे कुछ व्यूअर्स का कमेंट भी आ रहा था कि मैम माला का क्रश बनाना सिखाइए। तो देखिए अभी ये फ्रूट्स पर डिपेंड करता है, फिलहाल तो मेरे पास कोई फ्रूट नहीं है, बट जैसे ही मेरे पास कभी आएगा तो मैं उसका इंस्टेंट वाला क्रश बनाना आपको सिखाऊंगी, लेकिन उसकी शेल्फ लाइफ ज्यादा नहीं होगी। विनेगर डालने से आप ज्यादा से ज्यादा पंद्रह बीस दिन रख सकते हैं, वो भी फ्रिज के अंदर। हाँ, मैंगो का क्रश कैसे बनाया जाता है वो मैंने अपने चैनल Taramadhu ki Rasoi पर आपके साथ शेयर किया हुआ है, तो उसको आप देख सकते हैं। और अगर मैं इनमें से कोई फ्रूट भी लाई और इसका बनाया तो मैं आपके साथ जरूर उसकी रेसिपी शेयर करूंगी। मीनवाइल आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स क्रश बनाने में वैसे मुश्किल नहीं होती, आप ट्राई भी कर सकते हैं। किसी भी फ्रूट का पल्प निकालकर चीनी की चाशनी के संग उसे अच्छे से मिक्स करना होता है, बट ये इंस्टेंट वाली रेसिपी होगी और ज्यादा दिन इसकी शेल्फ लाइफ नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर तो प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जिनसे ये काफी दिनों तक चल जाते हैं। बट इन्हें लाइएगा जरूर फ्रेंड्स, आपके केक में बहुत ही बेहतरीन ये टेस्ट देंगे और आपका जब काम टेस्टी होगा, अच्छा होगा और डेकोरेशन आप सुंदर करेंगे तो बहुत लोग जो बोल रहे हैं कि मेरे पास केक के ऑर्डर्स नहीं आते, वो भी आने लगेंगे। क्योंकि हर आदमी को क्या चाहिए, एक तो बेकरी जैसा अच्छा बढ़िया क्वालिटी का टेस्ट चाहिए जो कि ये क्रशेस हमें दे देते हैं, प्लस नीटनेस और डेकोरेशन अच्छी होनी चाहिए जो कि आपके हाथ में आप प्रैक्टिस करके उसे ला सकते हैं। और रही बात ऑर्डर की फ्रेंड्स, जब आप केक बनाने लगेंगे, कहीं एक भी केक देंगे ना और वो वहां जाएगा और कुछ लोग वहां खाएंगे, तो फिर जब आपका काम इतना सुंदर, इतना टेस्टी उसमें चीजें आपने यूज की होंगी तो वो अपने आप बोलेगा। और केक में और फ्रेंड्स कुछ नहीं चाहिए, माउथ टू माउथ पब्लिसिटी होनी चाहिए, एक से एक, एक से एक जब आपका काम दूसरे तक जाएगा वो भी टेस्ट करके, तो आपका काम खुद ही बढ़ने लगेगा। मैं फ्रेंड्स जब भी मुझे मौका मिलता है तो अपना केक सभी को टेस्ट कराती हूँ, सो that उनको पता लगे कि भाई मैं ये चीज बना रही हूँ। हो सकता है वो मुझे देने में संकोच कर रहा होगा कि पता नहीं कैसा बना रही है, लेकिन जब मैं ऐसे ऐसे ही सिंपल एक पीस ऑफर करूं और वो खाए तो उसको अंदाजा होगा कि भाई मैं कैसा बनाती हूँ। और बहुत सारे मेरे व्यूअर्स कमेंट भी कर रहे थे कि मैम केक के ऑर्डर नहीं आ रहे हैं, क्या करूं, कैसे करूं। तो देखिए सब किस्मत है, आपका काम है, लक भी है, बट मेहनत भी है। तो आप बनाते रहिए, घर के लिए बनाइए, स्टेटस पर लगाइए, सोशल मीडिया आजकल काफी हेल्प करता है इन सब चीजों की, वहां स्प्रेड कीजिए, आसपास की कोई बेकरी से कांटेक्ट कीजिए कि मैं आपको कम रेट में से केक दूंगी, आप मुझे किसी के बर्थडे का भी ऑर्डर पर बताएँगे तो मैं आपको कुछ परसेंट आपका प्रॉफिट दूँगी, तो उससे हेल्प होगी आपको। और धीरे धीरे क्या होगा, आपसे एक बार तो उनका सेटिंग बैठ गया, फिर उसके बाद आपको लोग जानने लगेंगे कि भाई उनसे भी पूछेगा ना कि ये कहाँ से केक देते हैं, तो हो सकता है आपका कॉन्टेक्ट उन्हें पता लग जाए और फिर आपको बेकरी की भी जरूरत ना पड़े, आप अपने खुद के लेवल पर केक को सेल कर पड़े। और ये सिर्फ एक प्रमोशनल पब्लिसिटी होती है, स्टार्टअप थोड़ा सा चाहिए होता है, जब आपको स्टार्टअप मिल जाएगा फिर आपको ऐसी किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आई होप आज की ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और इनसे रिलेटेड रेसिपीज तो आप मेरे इसी चैनल Taramadhu ki Rasoi पर देख ही सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर कीजिएगा ताकि सभी लोगों को इसका फायदा हो। और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा इसी तरीके की डेली डेली नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज के लिए। अब मैं इस तरीके से बैठ करके एक दो फोटो क्लिक करूंगी क्योंकि घर में कोई नहीं है और मुझे फ्रंट कैमरे से ही लेनी पड़ेगी फोटो, तो थोड़ा सा इन्हें पीछे करूंगी क्योंकि शायद क्रश की फिलिंग की फोटोग्राफ्स आ नहीं रही हैं। और इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं अपनी फोटोग्राफ्स लेती हूँ और फिर इसमें से स्क्रीनशॉट काइन मास्टर कैप्चर करके आता है वो लेकर के मैं थंबनेल बनाती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.